किशान अभी मेहनत कर रहे हैं यहां से गंगोत्री की धारा निकलेगी बीजेपी परत्यासी गंगोत्री कुजूर के पक्ष में जन संपर का भियान पर निकले हैं आशु प्रमुक्ष सुदेश मातो सुदेश जी कहते हैं कि आप में वो कला है कि नब्स पकड़के बीमारी का इलाज बता देते हैं तो आज जनता का नब्स टटोला क्या कुछ लग रहा है देखो आज यह उपचुनाओ कोई जनता चाहती नहीं है जो परिस्तिती वनी उससे वो लोग वाकिप हैं और इस उपचुनाओ निशित रुप से जो पिछली जो सरकार के खिलाप में जो गडवंधन तयार हुआ था और गडवंधन के वाइदों को उन्हीं के सामने सी सरकार के सामने रखकर जबाब देने का एक शमय इनको मिला है यह उपचुनाओ संदेश होगा कि वरतमान सरकार के कामकाजों का यह कहीं ना कहीं यह भोट उस रूप से आएगा यह उपचुनाओ कोई गवर्मेंट वनाने के लिए नहीं लेकिन राज की कूब्य अवस्ता के खिलाप में एक जनादेश होगा कर आपको करें कंग्रेस और जेमयम की केला उनहीं को फाइदा करता है जिनको सुगर का बिमारी ना हो यहां के उमेदवार जो है робीजेपिक लौन टीपनिया चलती रहेंगी लेकिन जंता के दिल को को थो चाते हैं कि गोत्री इस जमीन कि सानatique धरा द्राँ है यहां पर जो भी किशान अभी मेंध कर रहे हैं जो और दीक joy had किसी विशाई पर में चर्चा नहीं करूंगा लेकिन यह चुनाओं वेसिकली जो हो रहा है किसी एक व्यक्ति के खिलाप नहीं यह पूरे राजी के जो बरतमान सरकार के खिलाप में चुनाओं होगा बंदू जी निश्चित रूप से यहां विदाएक रहे हैं और यह जो सरकार में मुख्या कर रहे हैं कोई बंदू भाई कर रहे हैं तो एक बात तुतै है सुदेश मतो जी कह रहे हैं कि यहां का जो निशाना है वो दरासल यह है कि जो यहां आएगा वो क्या परिवारवाद को बढ़ावा देगा यहां के किसान चाहते खेट में पानी इसलिए उनको गंगोत्री किया सकता है यहां के लोग चाहते हैं जो सरकार ने इन से वादा किया और भूल गई धाई सालों में पूरा नहीं की उसका आज जबाब लेंगी जनता बदला लेगी उस गटबंदन से जिसको पिछली बार मोहर दिया था और वो जनता के काम नहीं आया फिलहाल सुदेशमा तो गाउं गाउं जा रहे हैं घूम घूम कर लोगों से यही कह रहे हैं कि आपको कमल चाप में भोट देना है और भारी मतों से गंगोत्री कुजूर को जिताना है 26 तारिक को पता चलेगा कि जनता के दिल में किसकी आवाज सबसे ज़्यादा घर कर गई सिमंध संस्थान भायों इनु एवं नगरतोली राची